नबस्तों दिटिंग माइप से बहुत बहुत सोगाते दोश्म शुझाइब आपका वुष्ट आज के इस वीडियो में लोग बात करने वाले एक नया टाइप के वारे में दोस्तों यहां पे जो फॉट्स है उन्होंने धोका तरीका एक नया तरीका इजात किया है तो उसमें किया है वो लोग गूगल मैप का इस्तेमाल करके आपसे फॉट करें तो अपने गूगल मैप का नाम तो सुना ही होगा और साथ अपने गूगल मैप को कभी ना कभी यूज तो किया होगा तो यहां पे जो गूगल मैप हैं तो वहां पे आपको अगर आप कहीं पे जाना चा रहे हो तो उसके रिगार्डिक आपको बहुत सारी इंफोर्मेशन यहां पर आपको मिल जाती है जैसी कि उस जगे का पिन कोट के आए उसका फोन नम्मर के आए कब खुला रहता है कब बंद हो जाता है तो ऐसी कुछ इंफोर्मेशन वहां पर डाली होती है तो आप उसको भी देखके आप यहां पर पता लगा सकते हैं कि वह जो बैंक है या फिर वह जो संस्ता है वह कब-कब खुली रहते हैं और जो कब उसको कैसे कॉंटक करना है और यह जो सारी डिएल्स है वह आपको गूगल मैप से मिल ज आँगा कि कैसे गूगल मैप को यूज करके फ्रोट किया जा रहा है और कैसे आप इसे बच सकते हैं दोस्तों को दोका दरी करने के लिए कोई भी गूगल का कोई सर्वर या फिर जो गूगल मैप का वेबसाइट है उसको हैकन की कोई जरूरत नहीं परी वह क्या कर रहा है वह वहाँ पर जो गूगल मैप का जो किसी भी अगर अपर उसका डाल दे रहा है तो के बाद के बाद क्या हुणा है जब उसी बैंक का अगर कशतों वह भूए देखता है कि यह कॉन्टेक नमबर है इस इसफ्रायिये बैंक का जो कि उस्टमे ने वहां पर डाले हुए है, तो वह वहां पर kontak करेंगा और वह उस itself lard के साथ बात करेंगा जबकि जो किस्तेमर है उसको यह लग रहा है कि वह अपना जो बैंक है उसके किसी कस्टम swirl या फिर जो वो बैंक के ऑफिसर उनसे बात कर रहा है तो वो फॉर्ड उनसे जो सारी इंफॉर्मिशन है बन्तों कि बैंक अकाउंट मोबाइल नंबर एट्यम कार्ड नंबर ऐसे कुछ डीटेल्स जो है वो उनसे पूछ लेता है वो और जो वो कस्टमर होता है वो उनको सभी इंफॉर्मिशन वाँ पर दे देता है क्योंकि उसने खुद कॉल किया है और वो यह सोच रहा है कि मैंने मैं जो बात कर रहा है वो एक बैंक एक्जगूट से बात कर रहा हूं तो यहां पे यह जो चीज़े यह कैसे काम करते यहां और जो गूगल है तो वह इस नमबर आइड नहीं किया होता है तो गूगल आपको यह पर यह ओप्शन देता है कि अगर आप आप आपके पास से गूगल अकाउंट मांदमות जीमेन अकाउंट है तो आप directly Google Map पे जाके वहाँ पे उस contact number की जगा कोई भी contact number आप वहाँ पे डाल सकते हो Google को ऐसा लगता है कि आप वहाँ पे उस सरकरी संगस्ता को जानते हो और आपको पता है कि उसका number क्या है तो आप उसके लिए आप दाल नहीं हों पर जो a farts है वह सी बात का misuse कर रहे है और वहाँ पर अपना जो खुदक नंबर है वहाँ पर डाल दे रहा है और जो कास्टमर है वह वहाँ पे Google Map पे अपना जो बैंक का इनफर्मिशन है वहाँ पे चेक कर रहे हैं तो उसको जो नंबर मिल रहा है वह एक फॉर्ट का नंबर है तो उसी नंबर पे माराश्टक पुलिस में कंपेंड किये तो वैसे ही जो पुलिस अधिकारी उनको पता चला है कि इस ट्राइप का जो नया फ्रॉड है वो यहाँ पे हो रहा है और वो लोग सबको यहाँ पे साथदान कर रहे हैं कि दोस्तो आप यहाँ पे जो Google Map पे जो इनफर्मिशन मिलती है तो उसको आग मुत के वहाँ पे विश्वाज मत कीजिएगा पहले उसको वेरिफाइ कीजिए कि जो इनफर्मिशन Google Map पे है वो बिलकुल सही है जैनुएन है उसके बाद ही आप उस पे विश्वाज कीजिए या फिर वहाँ पे कॉल कीजिए और दोस्तो इसके साथ साथ मैं मैं आपको यह बी एक बात बताने हैं चाता हुए कि जब आप लोग किसी सरकरी समस्ता को या फिर किसी भी बैंक को वहाँ पे फोन करते है तो आपको वहाँ पे जो पाइवेट इप fridge जैसे कि आपका credit card का number, आपका credit card का pin या फिर आपका internet bank की user id, net bank की password ऐसी या फिर आपको कोई OTP आया हो तो ऐसी चीज़े आपको वहाँ पे पूछी नहीं जाएंगी, आपको वहाँ पे ऊपर उपर की information है वहाँ पे पूछी जाती है, जैसी कि आपका account number क्या है, या फिर आप क्या है, ऐसी चीज़े आपको वहाँ पे पूछी जा सकते हैं, वहाँ पे आपको कभी भी आपका mobile number हो, या फिर कोई भी OTP हो, या फिर आपका ATM card, या फिर credit card के जो details है, वो कभी भी आपसे पूछी नहीं जाएंगे, तो आप यहाँ पे कई भी किसी bank में अगर phone करते हो, कि वो अगर मांगते हैं, तो उनको मत दीजिएगा, चाहिए वो official जो आपका bank का number हो, तब भी आप महाँ पे कोई भी ऐसे details मत दीजिएगा, और दोस्तों इसके साथ समय आपको ये भी कहना चाहता हो, कि अगर आप Google Map पे कोई भी bank का, या फिर कोई सरकार समस्त का, कोई ऐसा contact नमबर या फिर कोई ऐसा contact details देखते हो, तो पहले आप किसी दूसरे से, किसी जो ऐसे वेखती हैं, जिसको पता हो, इस बारे में तो उनसे पूछ लीजिए एक बार कि क्या ये जो नमबर है, क्या ये जो address है, ये official मदब की ये सही है, तो अगर वो बताते हैं कि हाँ, ये सह ही है, तो उसके बाद ही आप वहाँ पे contact कीजिए, और वहाँ पे अगर आपको ऐसी कोई personal information मांगी जाती है, जैसे कि मैं आपको बताया है, तो आप वहाँ पे मत दीजिएगा, आप fraud का सिखार हो सकते हैं, दोस्तों इस वीडियो को आप अपने friends, family, दोस्तों के साथ जितन चाहिए, उतना share कीजिए, क्योंकि आपको पता चल गया है, कि इस type of fraud यहाँ पे हो रहा है, और आपका घर में कोई भूजरू होंगे, तो उनको भी बताईए, कि इस type of fraud हो रहा है, तो सब को यहाँ पे इस fraud के मांद में पता चलने चाहिए, क्योंकि ऐसे fraud अगर किसी एक व लीजिए, और साथ साथ बिल आइकन को क्लिक कर दीजिए, ताकि ऐसे जो वीडियो से हैं, वो मैं आपके लिए रूजाना ला सको, जय हिंद।